पाकस्तान अपकानिस्तान के बीच जंगी तनाव पाकस्तान को तालिबान की सबसे वड़ी धंकी तालिबान ने पाकस्तान को अंजाम भूगतने की धंकी दिये पाकस्तानी रक्षा मंत्री के बयान से पाकस्तान और तालिबान के बीच एक बार फिर से जंगी तनाव चरम पर पहुंच गया है तालिबान पाकिस्तान पर इस कदर भड़का हुआ है कि डूरन लाइन पर कभी भी बारूदों की बारिश हो सकती है दोनों तरफ से गोलिओं की तरटडा हट सुनाई दे सकती है क्योंकि तालिबान ने पाकिस्तान को सीधी-सीधी चितावनी दिये अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहने को कहा है ऐसे में सवाल है कि आखिर पाकिस्तानी रक्षा मंत्री ने कहा क्या ये हम आपको आगे बताएंगे लेकिन पहले तालिबान की चितावनी भी देख लीजिए क्या कहा गया है तालिबान की तरफ से तो तो पाकिस्तान को तालिबान की पाकिस्तान अफगानिस्तान में क्या जंग हो जाएगी जिस तरीके की चेतावनी मिल रही है वो इसी और इशारा करती है सबसे पहले तालिबान ने धमकी दिये हमारे एक शित्र में आकरामक कारवाई हम बरदाश्ट नहीं करेंगे अफगानिस्तान में हमले के गंभीर परण पाकिस्तान के अफगानिस्तान में अफगान में हमला कर रही है तो ये है जानकारी जिसमें पाकिस्तान आरोप तालिबान पर लगा रहा है हाला कि ये भी आपको बता दे कि पाकिस्तान और तालिबान के बीच जंगी दुश्मनी की सबसे बड़ी वज़े दूरन लाइन को बताया जाता है डूरन लाइन की वज़े से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच कई बार जड़ब भी हो चुकी है और इसलिए आप पूरे डूरन लाइन विवाद को भी समझे क्या है ये डूरन लाइन का मसला तो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच 2640 किलोमेटर लंबी ये सीमा रेखा है और पाकिस्तान इसे असली सीमा रेखा मानता है अफगानिस्तान ने डूरन लाइन को माननेता नहीं दी तालिबान इस सीमा रेखा को मानने को तयार नहीं है तो डूरन लाइन विवात क्या है यह हमने आपको बता है और इसी को ले करके टेंशन लगातार तालिवान और पाकिस्तान के बीच में बनी रहते है